मेरा नाम डॉक्टर दीपक केलिकर है मैं मनोविकार सेख्षरोग सम्मोहन और विशनमुक्ति तग्ये हूं महाराष्ट में अकोला सिटी में मैं प्रैक्टिस करता हूं हमारे दों हॉस्पिटल है एक हॉस्पिटल जहां मनोरुगणों को बिना रिष्षतार दाखिल करते है और उनका इलाश करते है वह हम शराबी जो लोग है नशावाले उनका इलाश करते है और दूसरा हॉस्पिटल जो है वहां मनोरुगणों को रिष्षतारों के समेथ रखते है आज मैं आपको बताने मैं हमाला हूं कि हमारे पास में पेशेंट आते रहते हैं उस में से काफी लोगों को expressive fear रहता है कि उसके बारे में उसको हम phobia भी कह सकते हैं कि यह कुछ कूछ लोगों की ना बहुत छोटे-चोटे डर रहते हैं जैसा उनको अन्देरे का डर रहता यह चरहां यह कोई ड्राइविंग का डर रहता है यह कुद्ने का डर रहता है दौर चोटी डर रहता है और वह डर उनको कुछ फरक पड़ता नहीं है अजै कुछ जरूरी है मतलब संजुभी मैं highway से जा रहा हूं और मुझे डर नहीं है तो मैं करीसी भी गाड़ी चलाओंगा और मेरा accident हो जाएगा accident का डर है करके मैं बराबर गाड़ी चलाओंगा और चलाता हूं मगर कुछ कुछ ऐसे डर है कि जो बिना कुछ वजह बिना बेसिस के और बहुत जादा डर है और उससे हमारा life effect होता है तो वो डर का problem है हमारे जिन्दगी के पर असर होता है हम जिन्दगी पर जी नहीं सकते हैं और फिर उसका जिन्दगी पर असर हो जाता है जिन्दगी जिना मुश्किल हो जाता है तो वो हम फोबिया में उसको उसका वर्णन कर सकते हैं या उसको फोबिया कह सकते हैं खूरे कि वह लोग वह चीज अवएड करते हैं और जब वह आवएड करते है आप जीवन जना है मुश्किल हो जाता है ऑफ सबसक्ती हो घुखो हम गोले कि वही किसी को लीफ का बहुत डर है अभी लीफ का तर है और लीफ में जा सकता नहीं हो तो फिर समझें उसका मकांज उसका जो फ्लैट है वो 15 माले पर 20 माले पर है तो वो कैसा जाएंगा वो तो स्टेर किसे जाएंगा चड़ते-चड़ते जीने को तो फिर लोग ऐसा होंगा उसको तो प्राब्लम है क्योंकि लिफ में जाता नहीं है कुछ लोगों को घर से बाहर निकलने का डर है क्यों घर से बाहर ही निकलती नहीं मतलब लोगों में जाने का डर लोगों में मिलने का डर और फिर लोगों घर में बैठ रहे थे मेरे पास मे सकते हैं और बंच जगब है सकते नहीं है अक्यला मुश्किल है तो घर में आकिल रहे कुछ झ אני ऑना पने मर जा तो फिर इसमें कुछ कुछ ऐसे कुछ फोबिया कुछ कुछ ताइप była मिँ पताऊंगा आपको है सिंसल्फोबिद तो सिम्पलोग आंपने के पास में जाता नहीं या कुछ लिए का डर है या बिली का डर है तो यह लोग उसको अवैड करेंगे और उनका जिना चलता है मशलोग उनका कुछ ज्यादा प्राब्लिम होता नहां ile की सिंपल फोबिया है उस लोग मौ एग्वाराफो फोबिया अग्व जाने का मतलब वहां उनको open space में जाने का डर है या वो हाइट पर जा सकते नहीं कोई भी मंजील पर आप मतलब वो गया आदमी वह ऐसा बाहर से terrace पर जा सकता है उसको डर लगता है वह बहुत ही डर मतलब उसको लगता है उससे जाता ही नहीं को लोगों को social phobia है social phobia मतलब लोगों में मिलने का डर शादि में कोई function में जाने का कडर वा लोग रहेंगे तो वहां कैसा होंगा तो वहां उनको डर लगता है और और स्टेज पर जाने का डर है या पुब्लीक में जाने का बात करने का डर है यह इंट्रिव दे सकते नहीं लोग और उनकी जिन्दगी मतले इसमें रुख जाती है तो ऐसे बहुत सारे डर है कि उनकी जिन्दगी रुख गई है उनको उससे में ऐसा लगता है वो जो जिसका अभी डर लगता है वहां यह वह गय समझो अवाइड नहीं किया और वहां यह गय हो वह situation में तो उनको इतना पसिना छुट जाता है बहुत पसिना हात कापना दिल घबराना दिल धड़कन करना घबराट और उनको लगता है कि यहां से मैं भाग जाओं यहां नहेर हों तो वह जीकुष ऐसे experience past में होते है अतीत में कि जिसकी वज़से उनको यह डर बैट यह हो सकता है कि कार ड्राइविंग का डर है बहुत लोग है कि जो ड्राइविंग करते नहीं कुछ लोग जैसे कि बाइक से नहीं करेंगे कार बाइविंग करेंगे कि एवन सैकल तक ड्राइव क जाते या रास्ता पार करने के समय ऐसी कुछ घटना हुई कि जिसके वज़े से वह रास्ता पार नहीं करते लोग उस तो भी ऐसी घटना हुई उनके साथ में या और किसी के साथ में जिसके वज़े से उनको डर बैठ गया या उन देखा कि टीवी पर कुछ ऐसे मूवी देख मतलब उनको कोई चुड़वाने वाला नहीं था वो चिलाना पड़ा और बाद में फिर कोई लोग आया और उनको फिर वो कम्रे से बाहर निकाला वो लॉक हो गये अब उनको बन जगह का डर चालो हो गया फोबिया और वहां से फिर अभी और और जगह जगह फैल जाता है उन क्या है कि तुरण जिदि फायदा करना किसी को एकथ एक कि तुक्तपवाला करना एक इसको तो मेडिसी से ऊक्दम उसको बहुत अच्छा पाइदा पर जीस अबとう ऊच्छ भाइब आफे हो आउनके तरफ से बहुत प्रेशर आ रहया है अगर मैं मैं जह नहीं पाहूँगग तो उसको मैंने बोला ठीक है तू ऐसा कर अब ये मेडिसिन्स ले ले और उसको मैंने डोस लिख दिया और वो मेडिसिन्स मैंने बोला कि तू जब जाएंगा वहाँ तब जादा की एक एक डोस जादा खा लेना ताकि उसको फेस करेगा उसमें धरकन होना हाथ कापना, घबराट होना, सिर भारे भारे होना, बेचे निए, वो सब निकल जाएगा उस समय तक, वो ठाइम निकाल ले, परमन इलाज के लिए मेरे पास में फिर रिलाकसेशन अचयर भी है, वो रिलाकसेशन थेरेपी से डर निकलता है, हिप्नो तेरेपी है, कि वह सिचेशन का सिर्फ बैठ मेरे बैठ बैठ और वर नंद करेंगे विजोलाइस करो और सोचो कि तुम कार में बैठे हो और कार में बैठे के सफर कर रहे हो एक तो वह करो फिर उसको पिक्चर बताएंगे कार में आप बैठे होए और कार में बैठके सफर कर रहे ऐसा पिक्चर बताएंगे भी तो खुरस कर करो धिक कर को पास के खड़ा हो चाई बैठो मत जा हो हमत कहिं कि वह तर दियर धीन दीन के बाद में पार में बैठ ऐसे चला हमत वापस उत्तर या वापस आजा फिर दिरे दिरे कार में बैठो एक दो-चार दिन के भाद में फिर थोड़ी से दूर तक कार लेके जाओ कार के कांच बगरे खुले रखो और भाद में उसको वापस ले आना मतलब ऐसा धीरे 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 उसको exposure दे और exposure से उसका डर निकल जाता है तो ऐसे काफी सारे उसकी इलाज है, बहुत लोग है ऐसे कि जो सफर कर रहे हैं इसमें, उनकी जिन्दगी खराब हो चुकी है, चार-चार सार, पांच-पास साल लोग घर में बैठे हुए, कुछ काम दना करते नहीं है, क्योंकि उनको इत्ता अथ्यादिक डर लगता है कि वो काम के रहे नहीं, तो ऐसे काफी लोग होंगे आप ये वीडियो आपके फेस्बूक के ओपर, आपके वाटसेप ग्रूप के पर जरूर शेर करो, ताकि वो लोगों तक पहुँच जाएगी, कि जिनको ये प्राब्लम है, और उनको ऐसा रास्ता मिल जाएं, कि वो इलाज कर सके अबना, ये आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक करो उसको, शेर करो, हमारा जो मिशन है, वो है वेसल मुक्त भारत, शराब की नशेवाले जो लोगे उनका पुरा इलाज करना रो, नशा मुक्त भारत करना, और ये हरे को मानसिक स्वास्ते, तो उसमें आ आपका भी हाथ लग जाएगा, थैंक्यू वेरी मुच्छ